जो वो उसका मतलब उसका जो सोल था उसकी जो आत्मा थी इतने दिनों से उसके पीट पर ले दी हुई थी मतलब डेड बॉड़ी के सोल को लेके खूम रहा थी सो ओल राइट गाइस वेलकम बैक टू दे चैनल और भाई साब पिछले वीडियो में काफी बढ़ियां अच्छा खासा आप सभी का रिस्पॉंस आया एंड यार कॉमेंट यार भाई साब आप लोग के यार बस दिल से की बात करना चाता हूं आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद तो भाई इधर उधर की बाते ज्यादा नहीं करते हैं सीधर टॉपिक पर आते हैं तो बाकि आप सारी लोग भाई समझदार होई सारी लोग आप चैनल को सब्सक्राइब कर लेजिएगा बाकी वीडियो अच्छी लिए वीडियो को लाइक किजिएगा और बस कॉमेंट एक बढ़िया सपना अच्छा सा कर दीजिएगा चलो एक वीडियो को स्टार्ट करते हैं तो भाई दखो दो चीजे हैं पहले तो हम लोग की भा कंणने का मतलब इच्छा सबका होता है वहीं दूसरी तरफ ये सारी बाते जिसके उपर पड़ी हैं मतलब ये सारी जो चीजे हैं जिसके उपर हावी हुई हैं उन से उनका experience पूछो या फिर जो अभी वो लोग फेस कर रहे हैं उन सब के बारे उनका current पूरा सरीर काप जाता है लिटरली भाई एक्सपीरियेंस पूछो तब भाई आप सभी को समझ में आएगा कि भाई ये सारी चीज़े होती क्या त्यार आज एक ऐसी घटना के बारे में बात करेंगे जिसके बारे में सुनके यार आप लोग पहले तो विश्वास नहीं होगा यार पूरी स्टूरी देखना छोटी सी वीडियो रहने वाली है भाई थ्रिल से भरपूर है मतलब यार एंड में आपको ऐसा थ्रिल देखने को मिलेगा ना भाई आपका क्या ही बताओ एकदम आपका दिमाग खुल जागा यार इसा ये स्टॉरी है मतलब मैंने पहली बार इसको पड़ा इस्टॉरी नहीं को एक तरह से केसी स्टेडी कह सकते है इन्सिडेंट है तो रियल इस्टॉरी में कोई नहीं ले सकता ऐसे बहुत तो चलियो वीडियो मागे बढ़ते हैं तो यार सीन कुछ मेंds हैं कि आमेरिका में एक कपल रहते थे तो तो आय दिन हो स्ब भाई साब जो उसका husband था वो अपना आपा खो देता है और अपनी wife को माल डालता मतलब उसका murder कर देता है murder करने के वाद यह सुछता है भाई क्या करें उसकी बॉडी को वो लिजाया कि अपने गार्डन में दफना देता है एड उसके बाद उसके दिमाग में बाते चलने लगते हैं कि भाई साब यह सो मैंने कर दिया बाकी उसका एक बेटा भी रहता है तो वह सोचता है कि अभी मेरा बेटा तो स्कूल है और वह स्कूल से जब पापा था वो बस लब उसके दिमाग में यही सारा कोश्चन चलता है कि भाई वो आ चुका अगर अपने ममी के बारे में पूछेगा क्या ही बोलों गाउसे तो कुछ समय बीटता है का दो दिन बीटते हैं जब यह बच्छा अपने पापास अपने ममी के बारे में मतलब लगता है कि इतना दिन बीत गया और उसका मैंने मडर भी कर दिया और मेरा बेटा उसके बारे में कुछ पूछ भी नहीं रहा है तो फ़ड़ा मतलब ऐसे इस ट्रेंज लगता है तीन-चार दिन पीतने के बाद वो जो उसका लड़का होता है वो अपने पापा से कुष्चन करता है कि पापा ये बताओ एक बाप बताओ कि मैं देख रहा हूं इतने दिनों से आप मम्मी को अपने कंधे पे लेकर क्यों घूम रहे हो अब भाई साहब इसका तो सिट्टी पिट्टु गुम और भाई आप लोग जो कुई भी देख रहे हो भाई आप भी एक बारी में सोच में पढ़ी गया होगे कि भाई इतने दिन से वो बच्चा क्यों नहीं अपने पापा से पूछ रहा था कि उसकी मम्मी का है क्योंकि उसकी जो बाड़ी सोल को लेकर खूंग रहा था यार एसी एसी मतलब चीज़ें हैं दुनिया में आर जहां तक कोई सोच भी नहीं सकता अ और हम लोग की फिंकिंग है एक जगां तक मतलब देखा जातो लिमीत है मतलब कि वहां तक हम लोग सोच ही नहीं पाएंगा हम लोग बाई वीडियो टेक केर और भाई अच्छा सा वेल्यूबल कॉमेंट करके सारे बंदों को जाना और जितने लोग चैनल को सब्सक्राइब नेक्स्ट वीडियो में जैस्री राम